आज के इस वीडियो में यहाँ पर मैं equation को solve करके दिखाने जा रहा हूँ x और y का value find out करके दिखाने जा रहा हूँ तो पहला equation है 2 by x plus 3y equal to 13, इसको equation 1 मानते हैं दुरसा equation है 5 by x minus 4 by y equal to minus 2, इसको equation 2 मानते हैं तो यहाँ पर हम simple तरीका बताएंगे कैसे solve के जाता है इस तरह के equation को तो यहाँ पर देखें y यहाँ पर नीचे में और यहाँ पर plus है, यहाँ पर minus है और उपर वाला जो term है यहाँ पर 3 है, यहाँ पर 4 है तो अगर equation 1 में अगर हम 4 से multiply करते हैं तो यह हो जाएगा 12y divided by y उसके आसानी से add करने के बाद आप x का value find out कर सकते हैं तहाँ पर आप लिखें adding, sorry multiplying equation 1 with 4 and equation 2 with 3 तो हम 4 से multiply कर रहे हैं तो 4, 2 by x plus 3 by y equal to 13 into 4 उसी तरह से यहाँ पर 3 से multiply कर रहे हैं 5 by x minus 4 by y equal to minus 2 into 3 और 4 into 2 होता है 8 x 4 into 3 4 into 2 8 होता है 4 into 3 यह हो जाता है 12 by y 3 into 4 यह होता है 52 यह जो equation निकला इसको third माने और यहाँ पर 3 into 5 यह होता है 15 by x 3 into 4 यह होता है 12 by y minus 2 into 3 यह होता है minus x इसको equation 4 माने और दीखें यह term यह term दोने equal है sin opposite है यहाँ पर minus यह plus simple equation 3 और 4 को add कर दीए यहाँ लिखिए adding equation 3 and 4 यहाँ पर 8 by x plus 12 by y equal to 52 यहाँ पर 15 by x minus 12 by y equal to minus 6 add करना है तो plus plus minus minus plus minus यह 12 y है यह 12 y यह cancel हो किया उसके आद दीख सकते है 8 by x plus 15 by x और यहाँ पर 52 minus 6 तो यहाँ पर x LC हो जाएगा 8 plus 5 हो जाएगा फिर 8 plus 15 और 52 में से 6 जाएगा ती हो जाएगा 46 और यहाँ पर 8 plus 15 होता है 23 by x 46 by 1 cross multiply करते हैं तो 1 into 23 और x into 46 यह इसको 23 into 1 23 और यह 46 को नीचे ले जाएगे यहाँ पर x यह दो बार में कट जाएगा तो x का value यहाँ पर निकला 1 by 2 answer उसी दर से 1 by x equal to हो जाएगा 2 तो यहाँ पर x को यहीं पर छोड़ देंगे यहाँ इधर ले जाएगे तो 2 इधर ले जाएगे तो यहाँ इधर ले ज x equal to 2 और simple x का value किसी भी equation है put करती जीए ठीक है तो यहाँ पर x का value हम equation 1 में ही put कर जाते हैं ठीक है यहाँ पर लिखतेंगे 1 by putting x यहाँ पर लिखिए putting 1 by x और यहाँ पर लिखिए putting x value in equation 1 equation 1 यहां पे 2 by x plus 3 by y equal to 13 तो x का value निकला है 1 by 2 ठीक है यहां पे 2 1 by 2 plus 3 y 13 यह 2 उपर जम्प करेगा ठीक है तो उपर जाएगा तो यह 2 into 2 हो जाएगा plus 3 y equal to 13 2 into 2 4 उसके आद 3 y plus 13 यह 4 को इधर जाएगे 3 y equal to 13 minus 4 उसी तरह से 3 y equal to 13 minus 4 यह उड़ता है 9 उसके बाद यहां लिख सकते हैं 9 by 3 यह 3 बड़ में कट जाएगा तो y के मेल यहां पे निकला 3 जो की answer से 1 कर जाएगा लों जाएगवां यह रा सब्सके जाएग कट अखरता हैं पार यह